हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको गोधना पेंटिंग बताने जा रहे हूं यह है सारी पर गोधना पेंटिंग इसको मैंने अलगंडी के सारी पर बनाया है यहां आचल है और यह चारोर बोडर है यह बोडर है यह आप देख रहे हैं इसका बोडर है यह बोडर है इसको पेंट करने के लिए हम किसी भी स्ट्रेस नरी के दुकान से पेंट खड़ी देंगे अपना जैसा हमको कंट्राश्ट पेंटिंग करना है उस तरह का हम पेंट खड़ी देंगे और इमेल खड़ी देंगे पेंट को हलका पतला करने के लिए इमेल खड़ी देंगे और उसका प्लेट पिकता रहता है वो हम खड़ी देंगे उसमें हम पेंट को रहकर ब्रस से अच्छी तरह से मिलाएंगे और फिर इसको हलका हलका ब्रस से जीरो नमबर के ब्रस से इस पत्ती को बनाया गया है और एक नमबर के ब्रस से फूल को बनाया गया है इस तरह से हम इसको पेंट करेंगे यह गोधना पेंटिंग है इसको हम इसलिए आपको आराम से दिख ला रहे हैं तो आपक इसको बना सकती है, और बना कर भी इसको रंग सकती है, इसलिए हम इसको आपको साप साप दीखा रहे हैं, इस तरह से बना हुआ है, गोधना पेंटिंग इसको काते हैं, इसके बाद आपको हम अगले दिन मधुवनी पेंटिंग दिखलाएंगे, और सौर्ट्स में इसका हम ड तो यह अगर आपको पसंद आए तो आप इसको लाइक कोमेंट करिएगा जिसके जिससे हमको और भी पेंटिंग देने में सुविधा हो हम आपको सुफा कवर कुशन कवर सारी सलवार सुट सबका पेंटिंग हम आपको दिखलेंगे धन्निवाद